Amanatullah Khan का जो ये स्टेटमेंट है ये घोर निंदनीय है और ना सिर्फ निंदनीय है बल्कि कानून की नज़रों में यह अपराध भी माना जाता है। यानी किसी को भी आप धमकी देते हुए सोशल मीडिया पर, ट्विटर पर लिख रहे हैं कि आपकी इस गंदे आदमी की जुबान काट ली जाएगी, गर्दन उड़ा दी जाएगी, इसका मतलब ये है कि आप अपने लोगों को, अपने फॉलोअर्स को यह इस बात के लिए प्रेरित कर रहे हैं कि उनकी गर्दन काटी जाए। यानी आपकी संविधान में, आपकी कानून में व्याख्या, कानून में कोई आस्था नहीं है। जब किसी व्यक्ति के किसी भावना से आप आहत होते हैं या कोई ऐसी बात उनको लगती है जिससे उनकी पर्सनल क्षति हुई है या उनके धर्म के खिलाफ बात हुई है, कानून में जाकर के मुकदमा दर्ज करवाएं। जो कानून की नज़रों में अगर लगेगा कि कानून की नज़रों में गलत है तो निश्चित तौर पर उसमें कानून सजा देगी, परंतु इस तरह की धमकियां देना सोशल मीडिया पर यह साबित करता है कि आतंक और गुंडा राज है।
नमस्कार, आज हमारे साथ है अश्विनी दुबे जी। उनसे पूछते हैं, Amanatullah Khan आम आदमी पार्टी के नेता एक बयान देते हैं जिसमें वो लिखते हैं कि जो उनके नबी के खिलाफ बोलेगा उस कीड़े की गर्दन काट देनी चाहिए, जबान काट देनी चाहिए। जो ऐसी भाषा का प्रयोग कर रहे हैं आम आदमी पार्टी के नेता, वो लोगों को अपने जो धर्म, उनके धर्म गुरु के खिलाफ बोला वो समझ आता है, लेकिन जिनकी वाणी ऐसी है, जिनके शब्द ऐसे हैं, आतंकवादी जैसी बातें कर रहे हैं कि काट देना चाहिए, मारपीट कर देनी चाहिए, उसको आप कितना सही बोलेंगे? और ऐसी स्टेटमेंट सोशल मीडिया पर देना जिसके बाद फिर पहले की तरह जैसे दिल्ली रॉयट्स हुए थे और लोग भड़क जाते हैं, फिर दोबारा ऐसे विवादित बयान देने पर मजबूर हैं।
देखिए, किसी भी व्यक्ति का, इस देश के रहने वाले व्यक्ति का, खास तौर से जब कोई व्यक्ति संवैधानिक पद पर हो या कोई व्यक्ति किसी विधानसभा, लोकसभा का रिप्रेजेंटेटिव हो या चुना हुआ प्रतिनिधि हो, उसको अपनी वाणी, अपनी भाषा को बहुत संयमित तरीके से रखना चाहिए। Amanatullah Khan का जो ये स्टेटमेंट है ये घोर निंदनीय है और ना सिर्फ निंदनीय है बल्कि कानून की नज़रों में यह अपराध भी माना जाता है। यानी किसी को भी आप धमकी देते हुए सोशल मीडिया पर, ट्विटर पर लिख रहे हैं कि आपकी इस गंदे आदमी की जुबान काट ली जाएगी, गर्दन उड़ा दी जाएगी, इसका मतलब ये है कि आप अपने लोगों को, अपने फॉलोअर्स को यह इस बात के लिए प्रेरित कर रहे हैं कि उनकी गर्दन काटी जाए। यानी आपकी संविधान में, आपकी कानून में व्याख्या, कानून में कोई आस्था नहीं है। जब किसी व्यक्ति के किसी भावना से आप आहत होते हैं या कोई ऐसी बात उनको लगती है जिससे उनकी पर्सनल क्षति हुई है या उनके धर्म के खिलाफ बात हुई है, कानून में जाकर के मुकदमा दर्ज करवाएं। जो कानून की नज़रों में अगर लगेगा कि कानून की नज़रों में गलत है तो निश्चित तौर पर उसमें कानून सजा देगी, परंतु इस तरह की धमकियां देना सोशल मीडिया पर यह साबित करता है कि आतंक और गुंडा राज है। और मैं समझता हूं कि हमारा देश इंडियन पीनल कोड से चलता है, हमारा देश क्रिमिनल प्रोसीजर कोड से चलता है, हमारा देश संविधान से चलता है, और कोई विधायक जैसे पद पर आसीन व्यक्ति इस तरह की बात करता है, अमर्यादित भाषा का प्रयोग करता है, प्रोवोकेटिव स्पीच देता है, तो उसके खिलाफ एक्शन होना चाहिए। और मैं समझता हूं कि उनका जो बयान है वो निंदनीय है और पुलिस को उस पर कार्रवाई करनी चाहिए।
जो बयान की बात की जाए तो आम आदमी पार्टी के नेता जितने भी आप देख लेंगे, Amanatullah Khan उसमें सबसे ज्यादा शुमार नाम आगे आता है। वो हमेशा से ऐसे विवादित बयान देते हैं, जिससे पहले भी अभी दिल्ली रॉयट्स हो गए थे, हिंदू मुस्लिम की लड़ाई हो जाती है, और इसी के बयान के बाद जो सोशल मीडिया पे लगातार वायरल हो रहा है, उधर लोग ऐसे बोल रहे हैं कि उस इंसान को तो उड़ा देना चाहिए, तो उसकी जान को तो डायरेक्ट खतरा है, ना कि लॉ और प्रोसीजर के तरफ तो कोई मतलब उनका ध्यान ही नहीं है।
देखिए, क्या है कि एक जिस तरीके से इन लोगों ने भय का माहौल पैदा किया है, जो विधायक जी हैं, वो भय का माहौल लोगों को डरा रहा है, लोग डर रहे हैं। और इस तरह की गतिविधियों से, इस तरह की बातों से, इस तरह के भड़काऊ चीज़ों से अगर दंगा भड़कता है या हिंसा भड़कती है या जिसको उन्होंने जिसके लिए अनुचित शब्दों का प्रयोग किया उनको डराया, उनके साथ कुछ होता है तो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी। और ऐसे धमकी भरे शब्दों का प्रयोग करना यानी साबित करता है कि आपने जिस पद और गरिमा की शपथ ली है, आपने भारत के संविधान द्वारा प्रदत्त जो विधानसभा है, जो विधानसभा भारत के संविधान के अंतर्गत काम करती है, वहां जाकर के आपने पद गोपनीयता की शपथ ली है, आपने यह शपथ लिया है कि आप संविधान के प्रति अपनी आस्था रखेंगे, भारत के कानून के प्रति अपनी आस्था रखेंगे। परंतु भारत के कानून और संविधान के प्रति आस्था ना रखते हुए आप जो जंगल राज की बात कर रहे हैं, जो आप कंगारू की कोर्ट्स की बात कर रहे हैं, पब्लिक के न्याय करने की बात कर रहे हैं, पब्लिक को सीधे भड़का रहे हैं, वो निंदनीय है। और निंदनीय ही नहीं है, वो दंडनीय भी है। उसमें निश्चित तौर पर कोर्ट्स को और पुलिस को और लोगों को कंप्लेंट्स फाइल करनी चाहिए। और मैं तो समझता हूं कि Delhi Police को सुओ मोटो इसमें कॉग्निजेंस लेते हुए एफआईआर दर्ज करना चाहिए, क्योंकि इस तरह के बयान देना किसी विधायक को दंगा भड़काने से, दंगा भड़काने जैसा काम है और सोसाइटी में रिफ्ट भी पैदा हो सकता है।
आप Supreme Court के दिग्गज वकील हैं, तो आप मुझे लॉज बताओ कि जो कोई ऐसी वर्डिंग्स यूज करता है या दंगे भड़काता है या ऐसी उनकी मंशा है दिल की कि दंगे भड़के और हिंदू मुस्लिम के बीच में रॉइट्स पैदा हो और पहले जैसी स्थिति पैदा हो, तो उसके खिलाफ क्या किस किस संज्ञान में एक्शन लिया जा सकता है और कौन कौन सी दफाएं उन पर लगेंगी?
ये देखिए, ये समाज में कम्युनल डिसहारमनी फैलाने का बयान है, ये समाज में लोगों को लोगों से भिड़ाने का बयान है, ये समाज में रिफ्ट पैदा करने का बयान है, ये समाज में दंगा भड़का करके खून खराबा करने का बयान है, ये एक व्यक्ति को उसकी हत्या करने के लिए, उसकी जुबान काटने के लिए प्रेरित करने का बयान है। तो इसमें तमाम जो भारतीय दंड संहिता में प्रावधान दिए गए उन प्रावधानों के अंतर्गत उनके ऊपर कार्रवाई होगी। और प्रावधान देखने का काम Delhi Police का, Delhi Police उसको एग्जामिन करके यह देखेगी कि कौन कौन से धाराओं में यह संगनीय है, अपराध जो है कौन कौन धाराओं में कौन कौन सी धाराएं इससे बनती हैं और उस पर Delhi Police एक्शन लेगी। परंतु अभी प्राइमा फेसी जो देखा जा रहा है उससे ये है कि इससे कम्युनल डिसहारमनी फैलेगी, इससे समाज में दंगा भड़क सकता है, इसमें समाज में सामाजिक जो समरसता है वो समर, समरसता खत्म होगी। और फिर से एक उसी तरह की बयान, उसी तरह की बातें जैसे ताहिर हुसैन वगैरह ने उस समय किया था, कुछ उसी तरह की दिल्ली दंगों के समय डोनाल्ड ट्रंप का यहाँ विजिट हुआ था 2020 फरवरी में, ठीक उसी तरह की बातें ये कर रहे हैं। और Amanatullah Khan हो या चाहे कोई भी हो, उन सबको निश्चित तौर पर और पुलिस, पुलिस में, देश की व्यवस्था में, देश के संविधान में, देश के कानून में विश्वास रखना चाहिए। अगर उनको इतना ही हर्ट हुआ है तो वो जाते और पुलिस कंप्लेंट करते, परंतु खुलेआम ट्विटर पर धमकियां देना ये साबित करते हैं उनके जो फॉलोअर्स हैं वो कभी भी इस तरह की घटना कर सकते हैं और इस पर कार्यवाही उनके खिलाफ होनी चाहिए।
आम आदमी पार्टी के बोल सकते हैं Arvind kejriwal दिल्ली के सीएम, वो कुछ बयान नहीं देते, वो कभी ताहिर हुसैन आकर भड़कते हुए बयान देते हैं, कभी Amanatullah Khan तो शुरू से फायर ब्रांड नेता रहे हैं उनके, वो शुरू से ऐसे विवादित बयान देते रहते हैं जिसपे अभी तक Arvind kejriwal कुछ नहीं बोलते हैं। दिल्ली रॉय जब हुए तब भी Arvind kejriwal ने जो किसी भी उनका खुद का नेता हो उस पर कोई एक्शन नहीं लेते हैं। और उसके साथ अभी Asaduddin Owaisi ने भी ये बोला है कि Delhi Police को याद दिलाई है उन्होंने कि उनकी गरिमा है, उनको काम करना चाहिए, लेकिन उन्होंने Amanatullah Khan के ऊपर कुछ बोला नहीं।
लगातार हिंदुस्तान के देवी देवताओं को मंच के माध्यम से गालियां दे रहे थे, तुम 100 करोड़ हो, हम 25 करोड़ हैं, पुलिस हटा दो तो अभी हम बता देंगे। और जिस तरीके से माँ लक्ष्मी को, माँ दुर्गा को, माँ सरस्वती को गालियाँ, जेएनयू में जिस तरीके से माँ लक्ष्मी, माँ सरस्वती, माँ दुर्गा का अपमान होता है और ये लोग करते हैं, मुनव्वर फारूकी जैसे जो हास्य कलाकार हैं, कुणाल कामरा जैसे जो कलाकार हैं, जो तमाम इस तरह की बातें करते हैं, परंतु लोग जो है उसमें कानून की आस्था दिखाते हुए जो हिंदू कम्युनिटी के लोग हैं वो कभी एक्शन लेते नहीं हैं और कहते हैं कि ठीक है भाई, कानून सम्मत जो होगा उनके ऊपर कार्य होगा। अगर किसी ने कुछ बोला भी, मैं कहता हूँ अगर किसी की बात कोई ऐसी गलत है जिससे ये लगता है कि उनको उनकी भावना ब-, जो है आहत हुई है या उनके, अ, किसी बात से जो है उनको लगता है कि उनकी धार्मिक भावनाएं आहत हुई हैं, तो उस पर कंप्लेंट फाइल करके केस दर्ज करवाएं, बजाय कि खुलेआम लोगों को उकसाएं गर्दन काटने के लिए, जीभ काटने। अगर इस तरह से होने लगेगा तो हर अपराधी या अपराध करने वाला सरहंग व्यक्ति कानून को छोड़ करके, बल कानून की बात ना करके वो इसी तरह के न्याय की व्यवस्था की बात करेगा। हमारे देश में इस तरह की न्याय व्यवस्था नहीं चलती है। हमारे देश के ब-, देश में आँख के बदले आँख, कान के बदले कान की न्याय व्यवस्था नहीं चलती। हमारे देश के जो कोर्ट्स हैं, जो संविधान में बनाई गई कोर्ट्स हैं, जिसमें डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है, Supreme Court है, हाई कोर्ट है और तमाम ऐसे कोर्ट्स हैं, मैजिस्ट्रेट के कोर्ट्स हैं, वो उस ऑफेंस को ट्राई करती हैं, डील करती हैं और पाती हैं कि अगर इसमें कोई ऑफेंस हुआ है तो उस पर एक्शन लेती हैं। तो इस तरह का बयान दे करके यह साबित करने की कोशिश की जा रही है कि उनको कानून से ऊपर हैं, वो संविधान से ऊपर हैं और हमारे देश का कानून किसी की गर्दन काटने का, किसी की जुबान काटने की इजाज़त नहीं देता है और इस पर तुरंत एक्शन होना चाहिए। मैं Delhi Police से स्वयं डिमांड करता हूं कि इस पर एक्शन लें।
कोई भी एमएलए, एमपी जो भी हो, अगर उसको संविधान, जो संवैधानिक शपथ लेता है उसको संविधान पर ही विश्वास नहीं है, और जब वो चुनकर आता है तो उसमें वो हिंदू मुस्लिम के वोट नहीं देखता, वो बोलता है कि सब बराबर हैं। लेकिन जब अपने धर्म की बात आती है तो ऐसी कट्टरपंथी सोच सामने नजर आती है और बोलते हैं कि इसको उड़ा दो, ये कर दो। और वहीं अगर कोई इंसान जब बोलता है हिंदू देवी देवताओं के खिलाफ, तब सब लोग मौन धारण कर लेते हैं। तो क्या कहेंगे, ये तुष्टिकरण की राजनीति शुरू से चलती आ रही है, लेकिन अब ये अलग ही जोर दिख रहा है कि जंगल राज और गुंडा राज, वो भी दिल्ली जहां जहां सब लोग ये सांप्रदायिक माहौल क्रिएट करने जैसा मामला सामने आ रहा है।
देश में जब माइग्रेंट लेबरर्स सड़कों पर हज़ारों किलोमीटर दूर चलते हैं और उनको भड़का करके Delhi Police, दिल्ली सरकार की बसेस इकट्ठा होती हैं और वो बेचारे आनंद विहार करो, कोरोना के समय जब एपिडेमिक डिजीज़ एक्ट इन्वोक हुआ है, जब कोरोना जैसी महामारी फैली हुई है, तो उनको रेलवे स्टेशन पर आनंद विहार पर भेजा जाता है प्री प्लान्ड वे में। उस समय जो है शायद मैं समझता हूँ चुनी हुई सरकारें काम नहीं कर, परंतु यही Amanatullah Khan जो रोहिंग्या और बांग्लादेशी आते हैं उनको यमुना की खादर में बिछा करके ऐसे न्यूज़ रिपोर्ट्स कहती हैं कि तीन लाख रोहिंग्याओं को पैकेट जाता था Amanatullah Khan की तरफ से। तो ये विषमता नहीं है क्या कि एक तरफ से आप इसी देश के रहने वाले जो बिहार के, जो uttar pradesh के, जो झारखंड के गरीब मजदूर हैं, जो यहाँ काम करने आए, माइग्रेंट लेबरर्स हैं, वो हज़ारों किलोमीटर पैदल चलते हैं, उसमें कुछ लोग दम तोड़ देते हैं, उनके लिए आप काम नहीं करते, परंतु रोहिंग्या और बांग्लादेशी यहाँ आते हैं, उनके लिए आप भोजन की व्यवस्था करते हैं, उनके लिए आप तमाम फैसिलिटीज़ व्यवस्था करते हैं, बिजली पानी करवाते हैं। दूसरा, पाकिस्तान से जो आए हुए रिफ्यूजी हिंदू परिवार हैं, उनके यहाँ आदर्श नगर में लाइट तक नहीं है, और उधर इधर बांग्लादेश और रोहिंग्या और म्यांमार से आए हुए जो बांग्लादेशी रोहिंग्या, उनके यहाँ लाइट है, पक्के मकान हैं, टीवी हैं, उनके बच्चे स्कूलों में पढ़ रहे हैं। तो एक इस तरह की बात है। और चुनी हुई सरकार का मतलब होता है कि आप हर किसी के लिए किसी धर्म से, किसी जाति से अलग हट करके काम करेंगे। तीसरी बात, जब यहीं पर रिंकू शर्मा की हत्या होती है तो जो है देश के मुख्यमंत्री नहीं जाते हैं। चौथी बात, जब यहीं पर जो ये इंटरफेथ मैरिजेस और लव अफेयर मैरिजेस की जो ये बात करते हैं, हरिजन बस्ती का एक एक युवक अगर किसी मुस्लिम लड़की से शादी कर लेता है तो इस पर दंगे फैल जाते हैं और उन, उसके जगह ला जा करके पूरा पूरी तोड़फोड़ मचा देते हैं। और वहीं दूसरी तरफ आप देखिए कि इस तरह के बयान देने के बाद भी, रोहिंग्याओं बांग्लादेशियों को संरक्षण देने के बाद भी इनके खिलाफ एक्शन नहीं। तो मैं समझता हूं कि ये चीज़ें जो हैं देश में चलनी नहीं चाहिए, देश संविधान से चलते हैं और पुलिस की जिम्मेदारी बनती है, पुलिस की अकाउंटेबिलिटी होती है कि इस पर एक्शन लें।
ओके, बहुत बहुत शुक्रिया सर।